ये कोई नई बात नहीं है। 2500 वर्ष पूर्व गौतम बुद्ध ने भी कहा था कि भारत जैसे देश में बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की बात होनी चाहिए।
जी। जी। जी।
उस समय भी शोषक लोग बहुत थे, पचासी से नब्बे परसेंट शोषित थे और शोषण करने वाला, आर्थिक शोषण, सामाजिक शोषण, राजनीतिक शोषण करने वाला दस परसेंट के आसपास थे।
हम्म। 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 जी जी।
और इसी वजह से उन्होंने बहुजन हिताय बहुजन सुखाय कहा।
हम्म।
उसी बात को बाबा साहब अंबेडकर ने भी अध्ययन किया तो पाया कि हमारे लोग तो गरीब हैं, एकदम उनके पास तो संपत्ति है ही नहीं, और 10 परसेंट वाले लोगों के पास सारा प्रॉपर्टी है।
हम्म हम्म। जी।
और वही आज lalu yadav कह रहे हैं।
हम्म।
lalu yadav स्वयं अपना बयान नहीं है, एक बना हुआ है वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब बना हुआ है।
जी। हाँ। हाँ हाँ।
जैसे कोई प्रयोगशाला होता है ना, लेबोरेटरी जांच करने के लिए, तो दुनिया में कितना असमानता है, इनइक्वालिटी कितना है, इसको जांच करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बना हुआ है जिसका नाम है वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब।
जी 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 जी। जी।
और उसी ऑर्गेनाइजेशन ने अभी रिपोर्ट दिया है, करंट रिपोर्ट दिया है कि पूरा भारत में जो जितना भी चल अचल संपत्ति है उसमें नवासी परसेंट के लगभग सिर्फ एक ही वर्ग को है, और वह है उच्च जाति वर्ग।
हम्म। जी जी। हम्म।
लड़ाई गरीबों और अमीरों के बीच होती है।
जी।
अमेरिका में अब्राहम लिंकन गरीबों की लड़ाई लड़ा, मार्क्स और लेनिन रूस में गरीबों की लड़ाई लड़ा, साउथ अफ्रीका में नेल्सन मंडेला ने गरीबों की लड़ाई लड़ी, यहाँ बिहार भारत में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने गरीबों की लड़ाई लड़ी।
हम्म हम्म। जी जी जी। जी।
आज लालू प्रसाद यादव अगर ये सवाल उठाए हैं तो एकदम बिस उसी श्रेणी में वो जा रहे हैं। गरीबों की आवाज़ उठानी चाहिए, उसके लिए चाहे जितनी हमला क्यों नहीं हो पूंजीपतियों द्वारा, वही इतिहास में अमर नेता होता है।
राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने एक बार फिर से कास्ट कार्ड खेल दिया है और lalu yadav असमानता लैब के रिपोर्ट के हवाले देते हुए उन्होंने एक रिपोर्ट जारी किया है और सोशल मीडिया पे वो अपना पोस्ट किए हैं और उनका कहना है कि जो देश में सबसे ज़्यादा आबादी है 85 परसेंट बहुजनों की, उनकी जो धन या आय राशि कर लें वो बहुत कम है और जबकि देश में मात्र 15 परसेंट जिनकी आबादी है उनका धन राशि मतलब राउंड फिगर में बात कर लें तो 89 प्रतिशत है और S C S T O B के पास 2.4 प्रतिशत है। तो हमारे साथ बात करने के लिए इस वक्त patna हाई कोर्ट के एडवोकेट arun kushwaha सर हैं। सर, lalu yadav एक रिपोर्ट पेश कर रहे हैं और उसमें जातिगत जनगणना भी मेंशन है।
जी देखिए, इसमें ऐसी बात है कि ये कोई नई बात नहीं है।
हम्म।
ये ईसा से 2500 वर्ष पूर्व गौतम बुद्ध ने भी कहा था कि भारत जैसे देश में बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की बात होनी चाहिए, जिसकी संख्या बहुत भारी संख्या है भारत में, जो आज खुल के आ रहा है कि लगभग पचासी नब्बे परसेंट है।
जी। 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 जी।
तो बुद्ध ने भी कहा था कि पंद्रह परसेंट, ये उस समय भी बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, उस समय भी शोषक लोग बहुत थे, शोषक लोग और शोषित उससे भी ज़्यादा थे।
हम्म। हम्म।
पचासी से नब्बे परसेंट शोषित थे और शोषण करने वाला, आर्थिक शोषण, सामाजिक शोषण, राजनीतिक शोषण करने वाला दस परसेंट के आसपास थे।
हम्म। हम्म। जी जी।
तो सारा धन जितना चल संपत्ति, अचल संपत्ति, पैसा, रुपया, कैश, घर, मकान, जितना भी प्रॉपर्टी होता है जिस तरह का, तो आ, उस समय भी ये बात बुद्ध ने समझ लिया था कि दुखों का कारण क्या है, क्योंकि यहाँ शोषक लोग सारे संसाधनों पर कब्जा कर लिया है और इसी वजह से उन्होंने बहुजन हिताय बहुजन सुखाय कहा।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
उसी बात को बाबा साहब अंबेडकर ने भी अध्ययन किया तो पाया कि हमारे लोग तो गरीब हैं, एकदम उनके पास तो संपत्ति है ही नहीं, और दस परसेंट वाले लोगों के पास सारा प्रॉपर्टी है पूरा भारत का।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
तो बुद्ध के बाद डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान में उसके लिए थोड़ा सा व्यवस्था किया, S C S T O B C minority के लिए स्पेशल व्यवस्था किया।
हम्म। जी जी।
उसके बाद बुद्ध के बाद bihar में जगदेव बाबू, bihar लेनिन कहे जाते थे, जगदेव बाबू ने सौ में नब्बे शोषित है, नब्बे भाग हमारा है, वही बात कहा कि नब्बे परसेंट के पास कुछ नहीं है, वो शोषित है, इसलिए ये शोषक लोग उसका शोषण करके गरीब कर दिया है, उसको मुख्य धारा में लाने की बात कही।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
उसी बात को कांशी राम साहब ने पचासी पंद्रह का नारा दिया और वो लड़ाई लड़ा, और वही आज lalu yadav कह रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
lalu yadav स्वयं अपना बयान नहीं है, एक बना हुआ है वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब बना हुआ है।
जी। हाँ। हाँ हाँ।
जैसे कोई प्रयोगशाला होता है ना, लेबोरेटरी जांच करने के लिए, तो दुनिया में कितना असमानता है, इनइक्वालिटी कितना है, इसको जांच करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बना हुआ है जिसका नाम है वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब, जिसको हिंदी में विश्व असमानता लैब कहा जाता है।
जी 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 जी। जी। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
माने दुनिया में कितना असमानता है, अमीर और गरीब के बीच कितनी खाई है, इसको जांचने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बना हुआ है। और उसी ऑर्गेनाइजेशन ने अभी रिपोर्ट दिया है, करंट रिपोर्ट दिया है कि पूरा भारत में जो जितना भी चल अचल संपत्ति है उसमें नवासी परसेंट के लगभग सिर्फ एक ही वर्ग को है, और वह है उच्च जाति वर्ग, अगड़ा वर्ग कहते हैं, या संवैधानिक भाषा में तो अनरिजर्व्ड क्लास कहिए, या आजकल के जो भाषा चल रहे हैं उसमें आरक्षण विरोधी कह लीजिए, संविधान विरोधी कह लीजिए, पूंजीवादी कह लीजिए।
हम्म। जी जी। हम्म। अगड़ा। जी। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो देश में नवासी प्रतिशत संपत्ति चल अचल सब मिला करके वैसे दस परसेंट वाले लोग के पास है, जो उच्च अगड़ा वर्ग के हैं, उच्च जाति वर्ग के हैं, वो सब कब्जा करके रखा है।
हम्म।
और बाकी जो बचा ग्यारह परसेंट, उसमें नौ परसेंट obc के पास है, अदर बैकवर्ड क्लास के पास, और मात्र दो परसेंट के आसपास शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के पास संपत्ति है।
जी। जी जी। हाँ हाँ।
तो मतलब ये ऐसे समझिए कि मान लीजिए देश का संपत्ति अगर सौ करोड़ है पूरा, एक मान रहे हैं, उदाहरण मान रहे हैं कि अगर भारत का संपत्ति सौ करोड़ है तो नवासी करोड़ रुपया जो है उच्च जाति के पास है, नवासी करोड़, और उसमें से नौ करोड़ है obc के पास और sc st को मात्र दो करोड़ है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ। जी। नवासी करोड़ रुपया। हाँ। दो करोड़ रुपया।
तो इसको ऐसे समझिए, तो पूरा जितना भी प्रॉपर्टी है, जितना भी अरब हो खरब हो पूरा देश का, तो उसमें नवासी परसेंट एकदम बिल्कुल एक ही वर्ग का है, जबकि भारत के संविधान में देश की जनता को छः वर्गों में बांटा गया है, schedule caste, schedule tribe, extremely backward class, OBC और माइनॉरिटी और जनरल क्लास।
हाँ। हाँ हाँ। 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 हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये जो पांच है, SC, ST, MBC, OBC और माइनॉरिटी, इसका मात्र जो है सिमटा दिया है ये लोग ग्यारह परसेंट संपत्ति, और बाकी नवासी परसेंट के आसपास सिर्फ उच्च जातियों का है।
जी जी। हाँ। जी जी। जी जी।
और इसी वजह से इस देश में इतनी गरीबी है, लाचारी है, बेरोजगारी है, मुफलिसी है, भीख भीख मांगने वाले की संख्या है, रोज़ भूख से मरने वाले की संख्या है, कुपोषण का शिकार है, यहाँ कोई काम नहीं हो रहा है, शिक्षा का प्रचार नहीं हो रहा है, शिक्षा नहीं मिल रहा है गरीबों का। यही कारण है कि संपत्ति कुछ हाथों में, दस परसेंट लोगों के हाथ में कैद हो गया है।
लेकिन नीतीश कुमार तो बोले ही थे जब वो महागठबंधन के सरकार में थे bihar में कुछ महीना पहले कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसको इतनी हिस्सेदारी, तो अब तो केंद्र सरकार के साथ है।
तो नीतीश, हाँ बिल्कुल बिल्कुल आपका कहना सही है, लेकिन जब जब कोई आदमी गुलाम बन जाता है किसी का, तो उसका अपना तो चलता नहीं है।
हाँ। हाँ। जी जी।
तो एक तरह से आज के दिन में अगर नीतीश कुमार और ये चंद्रबाबू नायडू अपनी गुलामी के जंजीर को तोड़ते हैं तब तो देश का कुछ काम हो सकता है, लेकिन अगर वो भी अन्य लोगों की तरह गुलाम बन करके मोदी के हाँ में हाँ मिलाने लगेंगे तब तो फिर देश का कुछ होने वाला नहीं है।
जी। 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 हम्म।
और पूरे दुनिया में हम बार बार कहते हैं कि लड़ाई गरीबों और अमीरों के बीच होती है।
हम्म। जी।
चाहे आपको बताए थे उदाहरण पहले भी दिए हैं हम उदाहरण कि अमेरिका में अब्राहम लिंकन गरीबों की लड़ाई लड़ा, मार्क्स और लेनिन रूस में गरीबों की लड़ाई लड़ा, साउथ अफ्रीका में नेल्सन मंडेला ने गरीबों की लड़ाई लड़ी, यहाँ bihar भारत में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने गरीबों की लड़ाई लड़ी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी जी जी। जी।
आज लालू प्रसाद यादव अगर ये सवाल उठाए हैं तो एकदम उसी श्रेणी में वो जा रहे हैं। गरीबों की आवाज़ उठानी चाहिए, उसके लिए चाहे जितनी हमला क्यों नहीं हो पूंजीपतियों द्वारा, वही इतिहास में अमर नेता होता है।
हम्म।
और इसीलिए चूँकि bjp आरएसएस जो ये दोनों गठबंधन है, एनडीए है, एनडीए हिटलर के सिद्धांत पर आरएसएस चलता है।
हाँ हाँ। आरएसएस तो अभी नाराज है भाजपा से।
नाराज है वो दिखाने के लिए, वो आई बात है कि पब्लिक को ये नहीं समझ में आवे कि मैंने दोनों मिला हुआ है, इसलिए ऐसा बीच बीच में वो कुछ कुछ बयान देते रहता है, क्योंकि पब्लिक जैसे कैसे आप भी पढ़े लिखे हैं, हम भी हैं, तो खुश हो रहे हैं कि आरएसएस तो नाराज़ है।
हाँ हाँ हाँ। जी। जी जी जी। हाँ। जी जी जी।
वो नाराज़ उराज नहीं है, वो नाराज़गी दिखाता है कि पब, पब्लिक ठंडा रहे, पब्लिक आक्रोश में नहीं आवे।
दिग्भ्रमित करते हैं लोगों को। अच्छा।
आरएसएस का जो ड्रेस है और हिटलर का जो ड्रेस है, हाफ खाकी का पैंट और हाफ शर्ट दोनों का सेम है, और स्वस्तिक चिन्ह हिटलर का भी था और इसका भी स्वस्तिक चिन्ह है आरएसएस का भी।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो ये दोनों जो है, इसका सिद्धांत था हिटलर का कि अगर किसी को गुलाम बना करके रखना है तो पहले उसको इतना गरीब कर दो, इतना लाचार कर दो, इतना बेरोजगारी में डाल दो, इतना गरीबी में डाल दो कि वो आपका गुलामी एक शाम के खाना पर भी आप जैसे कहिए वैसे आपका पैर पकड़े रहे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यही स्थिति पैदा करना चाहता है। इसीलिए आरएसएस और bjp और एनडी एनडीए वाले लोग पूंजीपतियों का है ये लोग, आप तो सब जानते हैं कि पूरा अडानी का, अंबानी का, मेहुल चौकसी का, नीरव मोदी का, विजय माल्या का, इस तरह का हजारों कैपिटलिस्ट जो भारत के हैं वो सब मोदी के लोग हैं और वो सब लूट करके पूरा संपत्ति रखा हुआ है।
हाँ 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 हाँ। हम्म हम्म हम्म।
और इसीलिए जातीय जनगणना ये लोग नहीं कराना चाहता।
हम्म।
जातीय जनगणना कराएगा तो उसमें कौन जाति का कितना संख्या है यही खाली गिनती नहीं होगा, किसके पास कितना धन है, चल संपत्ति कितना है, अचल संपत्ति कितना है, मूवेबल प्रॉपर्टी कितना है, इमूवेबल प्रॉपर्टी कितना है, कैश कितना है, ये सारा गणना होगा ना।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
किसका कितना मकान है, घर है, कितना जमीन है, कितना अपार्टमेंट है और कितना किसका मॉल है, ये सब गणना होगा ना।
हम्म हम्म
तो ये खुल जाएगा राज कि यहाँ तो दस परसेंट के हाथ में पूरा प्रॉपर्टी है, नवासी परसेंट।
हम्म।
और ये ये जो वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब ने जो रिपोर्ट दे दिया है और इस आधार पर भारत की स्थिति है नवासी परसेंट संसाधनों पर, पूंजी पूंजियों पर बिल्कुल जो है दस परसेंट लोग का कब्जा है।
हम्म। हम्म।
ये देश के लिए बहुत खतरनाक है और इसीलिए इतना गरीबी, लाचारी और मुफलिसी इस देश में है।
इस
इसलिए जातीय जनगणना होना उतना ही जरूरी है जितना जीने के लिए ऑक्सीजन और हवा की ज़रूरत है।
देश में। जी सर, तो इस रिपोर्ट के बाद हम अंतिम सवाल कर लेते हैं, इस रिपोर्ट के बाद लोग क्या समझेंगे?
बिल्कुल, ये रिपोर्ट एकदम हमारी जो जनता है, जो 90 परसेंट भारत की जनता है, उसको तो अब एकदम आईना की तरह साफ हो गया कि हमको गरीब रखने का साजिश है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म
जातीय जनगणना नहीं कराना हम लोगों को जो 90 परसेंट लोग हैं शेड्यूल कास्ट के, शेड्यूल ट्राइब के, अति पिछड़ा के, obc के, माइनॉरिटी समाज के जो 90 परसेंट लोग हैं, इसको गरीब रखने का ये बिल्कुल साजिश है कि obc जनगणना नहीं कराएंगे तो इसको पते नहीं चलेगा कि इसका हालात क्या है। और इसलिए हम जुर्म करते रहेंगे।
अच्छा। हाँ।
पाँच किलो चार किलो गेहूं दे देंगे तो हम वोट ले लेंगे, पाँच पाँच सौ दो सौ रुपया धरा लेंगे, एगो शराब का बोतल धरा देंगे तो हम वोट ले लेंगे।
हम्म हम्म। हम्म।
इस तरह का इन लोगों का बहुत ही गिरा हुआ मेंटलिटी है। देश को आगे ले जाना नहीं चाहते, गुलाम बना करके यहाँ के नब्बे परसेंट लोगों को जैसे रखा है आर्थिक गुलामी में, तो आर्थिक गुलाम बना करके रखना चाहते हैं, इसलिए जनगणना नहीं कराना है। लेकिन ये क्रांति पकड़ लिया है, bihar में जातीय जनगणना हो चुका है, पोल खुल चुका है और हम आशा करते हैं कि अब देश की जो 90 परसेंट आबादी है, 120 करोड़ जो हमारी आबादी है, वो सब इस काम के लिए जिस दिन खड़ा हो जाएगा, जातीय गणना जनगणना होगा और परिसंपत्ति का भी वितरण होगा गरीबों के बीच।
हाँ। हाँ। शुक्रिया सर बातचीत के लिए। तो ये है एडवोक हाईकोर्ट के एडवोकेट arun kushwaha सर, और इन्होंने साफ कह दिया है कि इसलिए भाजपा देश में जातिगत जनगणना नहीं कराना चाहता है, क्योंकि जिस तरीके से वर्ल्ड वर्ल्ड असमानता लैब के रिपोर्ट आया है सामने, उससे राजनीतिक भूचाल सा हो गया है और गर्मा गर्मी है। lalu yadav ने भी अपना सोशल मीडिया हैंडल पे इसकी जानकारी दिया है और सार जो माजरा है, किसके पास कितना आबादी है, कौन कास्ट के पास, कौन समुदाय के पास कितना पैसा है, सब बता दिए हैं। बहरहाल हमारी बातचीत में आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में दें। फेसबुक पे देख रहे हैं वीडियो को शेयर कर लें, यूट्यूब पे देख रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।